हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो स्टूडेंट, आज हम अपनी CET की सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए सभी को पता है कि उसमें हमारा एक जो टॉपिक मेंशन है that is the natural disaster. तो हम इसको कवर करेंगे, जितने भी हमारे नेचुरल Disaster हैं आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि नेचुरल Disaster क्या है। देखिए, अगर हम अपने इंडिया की बात करें तो इंडिया हमारा एक ऐसा सब कॉन्टिनेंट है। सब कॉन्टिनेंट मीन्स ऐसा एक उप महाद्वीप है जो मतलब बहुत ज़्यादा प्रोन है, जिसमें बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं नेचुरल Disaster के। अब नेचुरल Disaster क्या होते हैं that we already discussed in our last video, like जैसे फ्लड है, बाढ़ आती है, सूखा पड़ता है, साइक्लोन आते हैं, भूकंप आता है, ठीक है। ये जो जितने भी फिनोमिनाज हैं ये हमारे इंडिया के अंदर टाइम टू टाइम अक्कर होते रहते हैं इन डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया, ठीक है। तो ये सारे ही किसके अंडर आते हैं, ये हमारे नेचुरल Disaster हैं। अब ऐसा क्यों है कि इंडिया के अंदर नेचुरल Disaster, जो इंडिया है वो एक प्रोन एरिया है, क्योंकि यहाँ पे जो टोपोग्राफी है, मतलब टोपोग्राफी मतलब जो लैंड की जो पोजीशन है या फिर हम कंपोजिशन कह सकते हैं, वो चेंज होती रहती है area to area due to environmental degradation also. क्योंकि यहाँ पे एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड है तो इसकी वजह से भी क्या रहता है, हमारा एरिया वल्नरेबल रहता है Disaster के लिए, ठीक है। अगर हम बात करें 1988 के अकॉर्डिंग तो हमारा जो 11.2% टोटल एरिया था वो फ्लड प्रोन था। सिर्फ फ्लड की बात हुई है, फ्लड भी एक Disaster है, लेकिन अग, अगर हम 10 साल बाद की बात करते हैं, अब 10 साल में देखो एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन कितना बढ़ गया कि 1998 के अंदर वही फ्लड एरिया कितने में कन्वर्ट हो गया, 37% में, ठीक है। तो यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं कि जैसे जैसे जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है, डिग्रेडेशन है, वो इंक्रीज़ होता है, तो जो हमारे नेचुरल Disaster है उनके लिए भी हमारे इंडिया का एरिया बहुत ज़्यादा प्रोन हो जाता है या वल्नरेबल हो जाता है। अब हम बात करते हैं फोर मेजर Disaster जो इंडिया ने एक्सपीरियंस किए हैं लास्ट ईयर के अंदर। जैसे लातूर है, ये लातूर एक सिटी है किसके अंदर, महाराष्ट्र के अंदर। उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर जो यहाँ पे अर्थक्वेक आया था वो काफ़ी बड़ा था। उसके बाद बात की है सुपर साइक्लोन उड़ीसा के अंदर आया था 1999 के अंदर, और अर्थक्वेक की बात करें 2001 के अंदर गुजरात में, ठीक है। And tsunami in Tamil Nadu and Andhra Pradesh in December 2004। तो ये हमारे सबसे बड़े चार मेजर Disaster हैं इंडिया के अंदर जो लास्ट ईयर में हमारे इंडिया के लोगों ने एक्सपीरियंस किए हैं। दोबारा आप देख लीजिए एक बार यहाँ पे, सबसे पहले 1993 के अंदर लातूर शहर के अंदर महाराष्ट्र में भूकंप आया था। उसके बाद सुपर साइक्लोन उड़ीसा की बात करते हैं 1999 के अंदर, जिसमें काफ़ी लोग मारे गए थे। गुजरात 2001 में अर्थक्वेक आया था, और सुनामी की बात करें 2004 के अंदर तो भाई वो आई थी हमारी तमिलनाडु और आंध्रा प्रदेश के अंदर। तो ये चार हमारे काफ़ी मेजर Disaster थे इंडिया के अंदर।
वैसे तो हम ये कवर कर चुके हैं टाइप ऑफ Disaster, फिर से देख लेते हैं। मेनली दो तरह के Disaster होते हैं भाई, एक होता है हमारा नेचुरल Disaster जिसमें कहीं ना कहीं नेचर का रोल होता है, एक होता है मैन मेड Disaster जिसमें डायरेक्टली ह्यूमन बीइंग का ही रोल होता है। अगर हम बात करें ना नेचुरल Disaster की, तो इनडायरेक्ट वे से यहाँ पे भी रोल किसका होता है, यहाँ पे भी रोल होता है किसका भाई, ह्यूमन बीइंग का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल फायर है, एक्सीडेंट है, रोड रेल या एयर जहाँ पे भी हुआ, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट है, कोई एपिडेमिक है जैसे कोरोना आया था पीछे, ये सारे ही एग्जाम्पल हैं किसके, मैन मेड Disaster के। लेकिन अगर हम बात करें अर्थक्वेक, एपिडेमिक में आ जाएगा भाई जो भी कोई डिजीज़ एकदम से फैल जाती है, साइक्लोन, फ्लड, ड्रोट, ये एग्जाम्पल हमारे नेचुरल Disaster के। अब देखिए जो नेचुरल Disaster है वो बहुत सारे होते हैं नेचर के अंदर, कुछ है जो हम यहाँ स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम स्टडी करते हैं अर्थक्वेक की। अर्थक्वेक मतलब भूकंप, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा एक डिस्ट्रक्टिव नेचुरल हैजार्ड है, नेचर का इसमें रोल होता है। ये कभी भी किसी भी टाइम साल के अंदर, डे नाइट, कोई इसका टाइम डिसाइड नहीं होता। ये सडन इम्पैक्ट होता है जिसमें बहुत कम वार्निंग दी जाती है, बहुत कम पहले से ये पता लग पाता है कि आज भूकंप है या आएगा, या मतलब वार्निंग इसमें बहुत लिटिल होती है, ठीक है। और जब भूकंप आता है तो उससे क्या डिस्ट्रॉय होती है, बिल्डिंग है, हमारे घर के अंदर, स्कूल्स के अंदर, इंडस्ट्रीज़ के अंदर, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सब कुछ डैमेज हो जाता है। जो ह्यूमन बीइंग है वो किल हो जाते हैं। और यदि हम बात करें दूसरे जो इनहेबिटेंट है, वाइल्ड लाइफ है, हमारे ऑर्गेनिज्म है, एवरीथिंग is destroy अगर उसकी इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है तो, ठीक है। अब रीजन है कि इसके कॉज क्या है, अर्थक्वेक का रीज़न क्या है। तो देखिए जो हमारी अर्थ होती है, यहाँ पे ये डायग्राम देख, आप स्टडी देख, देख सकते हैं भाई। तो ये हमारा एक अर्थ का डायग्राम है। अर्थ में कौन सी लेयर, जो अर्थ क्रस्ट है वो एक रॉकी लेयर है। रॉकी मतलब उसमें चट्टाने वगैरह होती हैं जिसकी थिकनेस, अ, अ, क्या होती है, कहाँ तक, जस्ट वेट स्टूडेंट, जिसकी थिकनेस भाई कहाँ तक होती है अगर हम बात करें डेप्थ में, अ, टेन तक, ठीक है, टेन किलोमीटर तक। और अगर हम सी की बात करें तो वो कितने तक जाती है, पैंसठ किलोमीटर तक अगर हम सी के अंदर की बात करते हैं। तो जो क्रस्ट है इज़ नॉट वन पीस, वो कोई एक पीस नहीं है, बल्कि इस क्रस्ट के अंदर बहुत सारी प्लेट्स होती हैं। And that plates they vary in size, size में वो डिफर करती हैं, ठीक है, few hundred to thousand of kilometre. किसके अंदर होती हैं ये सारी ही लेयर, अर्थ की क्रस्ट के अंदर होती हैं। और जो ये लेयर होती है भाई, इनको क्या बोला गया है, ये प्लेट्स होती हैं। और इन प्लेट्स का साइज भी वेरी करता है, कहाँ से कहाँ तक, few hundred to thousand of kilometre. अब देखिए जो एक बात यहाँ पे ध्यान रखने की है, अगर हम बात करें अर्थ के क्रस्ट की तो उसकी रेंज सी, लैंड के ऊपर क्या है, अंडर टेन किलोमीटर, और सी के नीचे कितने हैं भाई, पैंसठ किलोमीटर नीचे तक है हमारा अर्थ क्रस्ट। और अर्थ क्रस्ट में क्या बताया है, अलग अलग लेयर्स होती है जिनको हम क्या बोलते हैं, प्लेट्स बोलते हैं। और कहीं ना कहीं जो अर्थक्वेक का रीजन है वो किस पे डिपेंड करता है, प्लेट्स पे ही डिपेंड करता है। कई बार ये प्लेट्स एक दूसरे के अगेंस्ट स्लाइड करती हैं, कई बार एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करती हैं। तो जब इनकी स्लाइडिंग आपस में होती है तो तभी हमारे अर्थक्वेक होता है लैंड के ऊपर। अब देखिए, अब जो ये थ्योरी होती है प्लेट्स की, इस थ्योरी को बोलते हैं theory of plate tectonics. Hold that plates ride up on the more mobile mantle and are driven by some yet unconfirmed mechanism, perhaps thermal convection current, and when these plates contact each other, stress arise in the crust. अब देखिए, ये क्रस्ट का हमें स्ट्रक्चर दिखाया गया है, ये आउटर कोर है, ये इनर कोर है, और ये जो मेंटल है, ठीक है, इस मेंटल के ऊपर जो हमारी प्लेट्स होती हैं वो क्या करती हैं, स्लाइड करती हैं। लेकिन कई बार थर्मल कन्वेक्शन करंट की वजह से लगा लो, जो हमारी प्लेट्स हैं भाई वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे या तो ऐसे स्लाइड करेंगी या एक दूसरे के अगेंस्ट पुल करेंगी उनको या पुश करेंगी। तो वो जो पुल पुश का रीज़न होता है उसकी वजह से क्या होता है, स्ट्रेस क्रिएट हो जाता है प्लेट्स के ऊपर। और जब वो स्ट्रेस अराइज होता है क्रस्ट के ऊपर तो उस स्ट्रेस को भी क्लासीफाई किया गया है अलग अलग में। एक स्ट्रेस होगा जिसमें जो प्लेट है एक दूसरे को क्या करेंगी, पुल करेंगी, खींचेंगी। एक दूस, दूसरे स्ट्रेस के अंदर क्या होगा, पुशिंग अगेंस्ट वन अनदर, वही प्लेट एक दूसरे को पुश करेंगी। और थर्ड केस में क्या होता है कि वही जो प्लेट होती है वो एक दूसरे के ऊपर साइड वे में, जैसे एक प्लेट यहाँ पे है, एक प्लेट यहाँ पे है, तो ये स्लाइड करेंगी एक दूसरे से ऐसे, ठीक है, ऐसे एक दूसरे के साथ स्लाइड करेंगे। और जब इनके साथ ऐसा होता है तो स्ट्रेस क्रिएट होता है अर्थ क्रस्ट में, और उस स्ट्रेस की वजह से क्या आता है, अर्थक्वेक आता है। All these movement are associated with earthquake, यही हमने अभी बात की है। तो the area of stress at plate boundary which release accumulated energy by slipping और रप्चरिंग are known as fault. जब देखिए, जब उन प्लेट्स के अंदर स्ट्रेस क्रिएट होगा तो उससे क्या होगा, वो पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे स्ट्रेस क्रिएट हुआ है वहाँ पे क्या आ जाएगा, फॉल्ट हो जाएगा। फॉल्ट मतलब वहाँ पे एक तरह से रप्चर आ जाएगा, ठीक है। And the theory of elasticity say that crust is continuously stress. अभी जो ये थ्योरी है इलास्टिसिटी टेक्टोनिक प्लेट्स की, ये हमें क्या बताती है कि जो अर्थ का क्रस्ट है वहाँ पे कॉन्टीन्यूसली स्ट्रेस क्रिएटेड होता रहता है, किसकी वजह से, मूवमेंट ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से। और एक पॉइंट ऐसा आता है जब उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जहाँ पे स्ट्रेस क्रिएट हुआ है वहाँ पे फॉल्ट होता है और फिर उसमें रप्चर स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और जब रप्चर स्टार्ट होगा तो इसका मतलब वहाँ पे और ज़्यादा स्ट्रेन बढ़ेगा। And the fault rupture generate vibration, और वही जो फॉल्ट है वो जो रप्चर है उसकी वजह से वाइब्रेशन आएंगे अर्थ के ऊपर, उन वाइब्रेशन को बोला जाता है सेस्मिक। क्या बोला जाता है भाई, सेस्मिक। जो ये सेस्मिक वर्ड है ये कहाँ से लिया गया है, ये एक ग्रीक वर्ड सेस्मोस से लिया गया है। और वो जो सेस्मिक वेव आती हैं वो रेडिएट करती हैं किसको, वेव को, in all the direction earth surface पे, ठीक है। द पॉइंट ऑफ रप्चर, जो जहाँ से रप्चर हुआ ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, उसको क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। And may be located near the surface. अब ये जो फोकस है वो हो सकता है सरफेस के नियर बाय भी हो और हो सकता है वो जो फोकस है वो धरती के बहुत ज़्यादा नीचे भी हो, ठीक है। The point on the surface directly above the focus. अब मान लिया ये फोकस है जहाँ पे स्ट्रेस आया है, रप्चर आया है, तो इसके जस्ट जो ऊपर का ये एरिया होता है ना, उसको हम बोलते हैं एपिसेंटर ऑफ द अर्थक्वेक, ठीक है। ये सेंटर माना जाता है। सपोज रप्चर यहाँ आया तो इसके ऊपर का एरिया कुछ किलोमीटर का, उसको एपिसेंटर कंसिडर कर, किया जाता है और एपिसेंटर पे ही अर्थक्वेक आता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जैसे ये फोकस था, ये जो फोकल डेप्थ दिखा रखी है भाई इधर से, और इसके ऊपर का जस्ट जो एरिया है इसको हम एपिसेंटर बोलते हैं। ये एपिसेंटर से डिस्टेंस को शो किया है और फोकस के अंदर ही हमने क्या बताया था, ऐसे टूटना स्टार्ट हो जाता है जिसको हम बोलते हैं फॉल्ट या रप्चर, ठीक है। अब देखिए इसमें आप देखिए ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ, प्लेट के मोशन के बारे में बताया गया है। डाइवर्जेंट मोशन होता है प्लेट का, कन्वर्जेंट मोशन होता है और एक ट्रांसफॉर्मेशनल मोशन होता है। तो अब इसमें होता क्या है, देखिए जब डाइवर्जेंट मोशन होता है ना प्लेट का, तो यहाँ पे जो क्रस्ट है वो कब जनरेट होगा, जब दोनों प्लेट एक दूसरे को पुल करती हैं, मतलब आ, क्या करती हैं, अपनी तरफ खींचती हैं, उनके बीच में अट्रैक्शन होता है प्लेट्स के बीच में, हम ये बोल सकते हैं। तो उस टाइम पे जो मोशन है प्लेट्स का मोशन, उसको हम बोलते हैं डाइवर्जेंट मोशन। नेक्स्ट देखिए हमारा है कन्वर्जेंट मोशन। कन्वर्जेंट में जो अर्थ का क्रस्ट है वहाँ पे जो प्लेट है वो डाइव्स करती है, एक दूसरे को धकेलती हैं, ठीक है। तो प्रेशर से ये हमारा है कन्वर्जेंट मोशन। ये सारे ही मोशन जो प्लेट्स के हम स्टडी कर रहे हैं ये सारे ही रीजन है अर्थक्वेक के। थर्ड होता है भाई ट्रांसफॉर्मेशनल मोशन। ट्रांसफॉर्मेशनल में क्या हुआ, जो क्रस्ट है नाइदर प्रोड्यूस नो डिस्ट्रॉयड, ना तो वो प्रोड्यूस होता ना वो ख़त्म होता, क्योंकि इसमें जो प्लेट्स हैं वो स्लाइड कर रही हैं हॉरिजॉन्टली, एक उधर जा रही एक इधर, सिर्फ ये स्लाइड कर रही हैं, ठीक है। तो इनकी वजह से जो पर्टिकुलर केस बनते हैं वो मैंने साइड में मेंशन किए हैं, आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। अब देखिए जनरल कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं, जो अर्थक्वेक की वाइब्रेशन होती हैं वो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी होती है, उनकी वेलोसिटी होती है, क्योंकि देखिए अर्थक्वेक तो बहुत टाइम बार हमारे यहाँ आया है, तो हर टाइम क्या होती है, इंटेंसिटी लो होती है, और इंटेंसिटी लो होने की वजह से चाहे वो कुछ सेकंड भी रहता है तो आज तक ऐसी कोई हा, कोई हानि हमारे एरिया के अंदर नहीं हुई है, ठीक है। जो एक्चुअल रप्चर होता है वो कुछ सेकंड्स के लिए होगा या फिर एक मिनट के लिए भी वो हो सकता है, और अगर वो वन मिनट के लिए रह जाता है और उसकी इंटेंसिटी काफ़ी हाई है तो सब कुछ हमारा अर्थ पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ground shaking is caused by the body wave और सरफेस वेव, मतलब जब ग्राउंड हिलता है शेकिंग होती है उसको हम बोलते हैं इंग्लिश में भाई ग्राउंड शेकिंग, तो वो कुछ वेव्स की वजह से होती है और इन वेव्स पे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो तरह की ये वेव होती है, एक होती है बॉडी वेव और दूसरी होती है हमारी सरफेस वेव। अब बॉडी वेव में देखिए दो तरह की वेव है। बॉडी वेव के अंदर यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है स्टूडेंट, तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। बॉडी वेव में पी वेव और एक एस वेव, ये दो तरह की बॉडी वेव होती हैं। इसमें ये वेव क्या करती हैं, पेनिट्रेट करती हैं बॉडी ऑफ अर्थ को और बहुत वाइब्रेट होती हैं। पी वेव कहाँ तक जाती है, अगर हम अर्थ के नीचे की बात करें तो पी या अर्थ से जहाँ पे एपी सेंटर है वहाँ से ये जो वेव है ये कहाँ तक आती है, सिक्स किलोमीटर पर आवर तक आती हैं। एक घंटे में छः किलोमीटर क्रॉस कर लेती हैं। और जो एस वेव है वो एक घंटे के अंदर चार किलोमीटर क्रॉस करती हैं। तो बॉडी वेव कितने तरह की होती है आपको ध्यान रखना है, दो टाइप की होती है, एक पी वेव और एक एस वेव। अब ये बॉडी वेव से पता चल रहा है ये किसको पेनिट्रेट करेंगी, अर्थ की बॉडी को, और वाइब्रेट करेंगी बहुत फास्ट। पी वेव कितना एक किलोमीटर में कितना घंटा जाती है भाई, छः किलोमीटर, और एस वेव एक घंटे के अंदर कितना क्रॉस करते हैं, कितनी स्पीड से वो जाएगी, चार किलोमीटर पर आवर। तो ये थी हमारी बॉडी वेव। नेक्स्ट देखिए सरफेस वेव। सरफेस वेव क्या करती है, ये वाइब्रेट करती है ग्राउंड को, ये ध्यान रखना है, ग्राउंड को कौन सी वेव वाइब्रेट करेंगी, सरफेस वेव, और ये हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों तरह से वाइब्रेट करती है हमारे ग्राउंड को। And these long period wave cause causing swaying of tall building, और यही वो वेव है, सरफेस वेव ही रीजन है जिसकी वजह से हमारी जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं वो टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, ठीक है। And slight wave motion in bodies of water even at a great distance from the epicentre. तो अगर आपसे पूछा जाए which wave is responsible for swaying of the tall building, तो आपको क्या आंसर करना है, हमारा आंसर रहेगा सरफेस वेव। अब देखिए जो इसमें अर्थक्वेक है can be of three type based on the focal depth. Suppose ये अर्थ है तो अर्थ से जैसे हम नीचे जाते हैं तो उस फोकल डेप्थ के बेस पे ना हमारी अर्थक्वेक तीन तरह का होता है। एक तो डीप अर्थक्वेक होता है, एक मीडियम होता है और एक शैलो होता है। अब देखिए डीप में, डीप में जो अर्थ सरफेस से जो वाइब्रेशन जाएंगी वो कहाँ तक जाएंगी, 300 to 700 kilometre from the earth surface, इतनी नीचे तक वाइब्रेशन होती है डीप में। मीडियम की अगर हम बात करें तो उसमें कितनी जाती है भाई, 60 to 300 kilometre per second. Shallow की बात करें तो लेस देन 60 किलोमीटर। अब देखिए वैसे तो अगर हम इन तीनों को देखें तो आपको लग रहा होगा कि जो सबसे खतरनाक अर्थक्वेक है वो डीप होगा, लेकिन नहीं, आप यहाँ डिस्टेंस देखिए, डिस्टेंस यहाँ पे ज़्यादा है और शैलो का डिस्टेंस देखिए ये लेस देन 60 किलोमीटर है अर्थ के सरफेस से। तो सबसे ज़्यादा जो खतरनाक अर्थक्वेक हमारा होगा यहाँ पे वो रहेगा शैलो, क्योंकि ये अर्थ के ऊपर होता है, अर्थ तक पहुँचने में इसको टाइम ही नहीं लगेगा, ठीक है, और जल्दी से सब कुछ खत्म हो जाएगा। The deep focus earthquake are rarely destructive. इस तरह का जो अर्थक्वेक होता है ना वो मतलब कभी क्या हुआ कभी डिस्ट्रक्टिव हो गया, नहीं तो इस तरह का कभी भी डिस्ट्रक्टिव नहीं होता। रीजन क्यों नहीं होता?
Because the time the wave reach the surface the impact reduce, कि जब तक वो वेव अर्थ के सरफेस तक पहुंचती है ना तो उसका कुछ सेकंड्स का होता है वो, या एक मिनट का होता है मुश्किल से, तो जो उसकी वाइब्रेशन है वो रिड्यूस हो चुकी होती है, ख़त्म हो चुकी होती हैं। अगर हम बात करें ना शैलो फोकस की, तो शैलो फोकस का जो अर्थक्वेक होता है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होता है और बहुत ज़्यादा डैमेजिंग होता है। क्यों होता है? क्योंकि देखिए इसकी जो स्पीड है बेटे वो तो लेस देन 60 किलोमीटर पर सेकेंड है, ऊपर ही होगा ये एरिया, तो ऊपर होगा तो प्रोक्सिमिटी ऑफ अर्थ सरफेस में में होने की वजह से वाइब्रेशन है जो जल्दी से अर्थ सरफेस तक पहुंच जाएंगी और सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। अब कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक हैं वो हम स्टडी करते हैं। Earthquake vibration occur in a variety of frequency and velocity, मतलब मैंने बताया था कि जितने अर्थक्वेक आते हैं सबकी फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी एक जैसी नहीं होती, कभी बहुत ज़्यादा हायर फ्रीक्वेंसी का आता है, वेलोसिटी का आता है, और कभी बहुत कम आता है। अगर फ्रीक्वेंसी वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो मतलब डैमेजिंग, चाहे वो इनहेबिटेंट की डैमेजिंग है, ह्यूमन बीइंग की है, इंफ्रास्ट्रक्चर की है, बिल्डिंग की है, वो ज़्यादा होगी। और अगर इंटेंसिटी कम होगी तो कुछ नहीं होगा, just a little shaking of our earth surface. ठीक है, अब हम बात करते हैं बॉडी वेव, पी वेव और S wave penetrate the body of the earth, ये हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं स्टूडेंट, यहाँ से बिल्कुल सेम गिवन है। यहाँ पे हम आते हैं कि कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिससे हम अर्थक्वेक को मेजर कर सकते हैं, अर्थक्वेक की जो एनर्जी थी वो कितनी है वो हम उन एपरेटस से मेजर कर सकते हैं। अब, अब इसमें सबसे पहले देखिए अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड और अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज किससे हम डिटरमाइन करेंगे, सेसिमोग्राफ से। अब सेसिमोग्राफ क्या है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है जो क्या रिकॉर्ड करता है हमारी ग्राउंड्स की वाइब्रेशन, मतलब अर्थक्वेक की इंटेंसिटी मैग्नीट्यूड कितना था वो हम किससे रिकॉर्ड कर रहे हैं, सेसिमोग्राफ से। और इस स्केल को भाई एक तो आपसे स्केल का नाम पूछा जा सकता है, दूसरा इस स्केल को डेवलप किसने किया था, एक चार्ल्स, चार्ल्स रिएक्टर एक साइंटिस्ट था जिसने इस स्केल को डिस्कवर किया था। और अगर अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड 7.5 रिएक्टर स्केल पे होता है और एक अगर हम मेज़र करें सिक्सटी पॉइंट सिक्स पॉइंट फाइव, तो पता है इन दोनों में कोई जैसे आपको दिख रहा होगा जैसे एक का ही डिफरेंस है, लेकिन एक्चुअल में अगर 6.5 है और एक रिएक्टर स्केल पे 7.5 है तो दोनों के बीच 30 टाइम्स का डिफरेंस होता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, दोबारा बता देती हूँ, एक अर्थक्वेक जिसका मैग्नीट्यूड है 7.5 रिएक्टर स्केल पे, ठीक है, और एक अर्थक्वेक जिसका मैग्नीट्यूड है 6.5, तो देखने में हमें क्या लगता है कि जस्ट वन का डिफरेंस है, लेकिन अगर हम रिएक्टर स्केल की बात करें कि 6.5 और 7.5 में कितना डिफरेंस है तो 30 टाइम एनर्जी ज़्यादा रिलीज होती है 7.5 के मैग्नीट्यूड में जो मेज़र किया जाता है रिएक्टर स्केल के ऊपर, ठीक है। An earthquake of magnitude 3 is smallest normally felt by human. अगर उसका मैग्नीट्यूड 3 है तो जनरली वो लोगों को फील हो जाता है। And the largest earthquake has been recorded with the system 9.25। सबसे लार्जेस्ट जो अब तक मेज़र किया गया है मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक का वो 9.25 है। और ये कहाँ था भाई? अलास्का के अंदर 1969 में और काइल 1960 के अंदर, ठीक है। जो सेकंड टाइप का स्केल एक और होता है जिसमें हम अर्थ, उसमें मैग्नीट्यूड को हमने मेज़र किया था, इसमें हम अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को मेज़र करते हैं। तो ये जो स्केल है ये 1902 में डेवलप हुआ था, मर्सिली स्केल इसको हम बोलते हैं। और मर्सिली नाम के इटालियन सेसिमोलॉजिस्ट ने ही इसको डिस्कवर किया था, ठीक है। उससे देखिए भाई हमने सेसिमोग्राफ से मैग्नीट्यूड को मेज़र किया था और जो मर्सिली स्केल होता है जिसको मर्सिली ने ही डिस्कवर किया था 1902 के अंदर, उससे हम इंटेंसिटी अर्थक्वेक की कितनी है उसको मेजर करते हैं, ठीक है। अब ये कुछ सेसमिक जोनिंग मैप दिखाए गए हैं इंडिया के मैप के अंदर कि इसमें फोर्थ जोन में हमारा इंडिया कन्वर्ट है, जोन टू, थ्री, फोर्थ और फाइव के अंदर जोन वन नहीं है। और जो जोन फाइव है ना वो रेड कलर के अंदर दिखाई गई है। देखिए ये जोन फाइव होती है, ये एरिया है ना जो हमारे इंडिया का, जहाँ पे रेड कलर से आपको दिख रहा है, ये जोन फाइव है भाई। और जोन फाइव ही वो एरिया होता है इंडिया के अंदर जो बहुत ज़्यादा प्रोन है अर्थक्वेक के। अब देखिए ये काफ़ी इंडिया का ये पार्ट बहुत कम है, इसलिए इंडिया में इतने बड़े बड़े भूकंप नहीं आते, ठीक है। मच ऑफ इंडिया, हमारा सबसे ज़्यादा इंडिया जोन थर्ड में लाई कर रहा है। यहाँ से आप जोन देख सकते हैं, जोन थर्ड का कलर ये है, तो ज़्यादातर इंडिया हमारा जोन थर्ड में लाई करता है, much of India. And New Delhi is the capital city of India, lie in zone fourth. जो न्यू दिल्ली जो हमारी कैपिटल है इंडिया की वो जोन फोर्थ में लाई करती है। जोन फोर्थ का कलर देखिए ये है, तो यहाँ पे दिख रहा है ये दिल्ली का कलर आपको, ठीक है। और, और क्या बताया, Mumbai and Chennai are in zone third. Zone third का कलर हमारा ये है, तो हमारा मुंबई और चेन्नई। यहाँ से देखिए अगर आपको मैप स्टडी करना आता है तो आप पता लगा सकते हैं कि आप जिस एरिया के अंदर रहते हैं उस एरिया के अंदर आप कौन सी जोन के अंदर आते हैं। लेकिन ये श्योर है कि जो हमारी जोन फाइव होती है ना, जोन फाइव वो सबसे ज़्यादा प्रोन होती है अर्थक्वेक के, ठीक है। तो अब देखिए कुछ पॉसिबल रिस्क रिडक्शन मेजर, मतलब हम कैसे उस चीज़ के रिस्क को कम कर सकते हैं। तो एक तो हम पहले ही जो हमारी कम्युनिटी है जहाँ हम रह रहे हैं पहले से उनको प्रिपेयर कर दें इस तरीके से कि अगर अर्थक्वेक आता है उनके अंदर एक अवेयरनेस लेके आए कि आपको उस टाइम पे करना क्या है। पहले से ही हमने प्लानिंग कर रखी है, पब्लिक को एजुकेट कर रखा है कि इस टाइम पे हमने क्या मेजर ऐसे करने हैं अगर अर्थक्वेक स्ट्राइक होता है। एक हम इंजीनियर स्ट्रक्चर जो आजकल बिल्डिंग्स बनती हैं उनमें इंजीनियर्ड स्ट्रक्चर हम यूज़ करके good soil condition, sharp rumbling, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर इस तरीके की बिल्डिंग है तो वो भूकंप के टाइम पे खड़ी रहती है और इस तरीके की है तो वो गिर जाती है। तो इस तरीके की आपको बनानी है, एक इंजीनियर स्ट्रक्चर सेट करना है, ठीक है। ये डायग्राम आप देख सकते हैं किस तरह की रूफ है जो हमें घर को कंस्ट्रक्ट करते टाइम बनानी होती है, ठीक है। तो इंजीनियर्ड स्ट्रक्चर भी एक वे होता है जिससे हम अर्थक्वेक के रिस्क को थोड़ा सा रिड्यूस कर सकते हैं। तो देखिए सेकंड जो हमारा, देखिए हमने अर्थक्वेक कंप्लीट कर लिया है। सेकंड जो हमारा नेचुरल Disaster है उसमें हम स्टडी करेंगे सुनामी। देखिए सुनामी की जो लहरें होती हैं, वैसे तो इसके पीछे बहुत कारण होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा असरदार जो कारण हम मानते हैं वो एक तो हमारा अर्थक्वेक ही है। भूकंप एक रीजन होता है सुनामी का। इसके अलावा अगर ज़मीन धंसने लगे वो भी एक रीजन है, ज्वालामुखी फटती है या किसी तरह का विस्फोटक होता है लाइक उल्कापात आते हैं, तो वो भी कभी ना कभी सुनामी लहरें उठाने में अपना वो करते हैं भाई। तो देखिए सुनामी होता क्या है, सुनामी जो वर्ड है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई लैंग्वेज से, किस लैंग्वेज से ये वर्ड लिया गया है। ये डिराइव किया गया है जापानी टर्म टशु से, जिसका मीनिंग होता है हार्बर और नामी। टी साइलेंट हो जाएगा, शू हम इसको बोलेंगे। तो इसका मीनिंग होता है वेव्स। सुनामी आर पॉपुलरली एक तरह की टाइडल वेव होती हैं जो सी ओशियंस के अंदर आती हैं, but they actually have nothing to do with the tides, ठीक है। कोज क्या होता है सुनामी का, अभी मैंने आपको बताया कि इसका कारण भूकंप हो सकता है, ज़मीन जो है अंदर की वो धंसने लग जाए, ज्वालामुखी फट जाए भाई, या किसी तरह का विस्फोटक हो जाए उसके अंदर, पानी के अंदर, कभी-कभी उल्कापात गिरने से हो जाता है। तो उसकी वजह से जो वेव्स उठती हैं, सुनामी उठती हैं, लहरें उठती हैं, वही सुनामी को कोज करती हैं। तो कुछ हम इंग्लिश में भी स्टडी कर लेते हैं। The most common of these are fault movement in the sea floor. Sea मतलब जो पानी के अंदर का फ्लोर है ना, वहाँ पे भूकंप आना, वही बात इन्होंने की है। उससे क्या होती है, large amount of energy release होती है। अ, वो एनर्जी इतनी ज़्यादा होती है कि उसकी कैपेसिटी होती है कि वो ओशियन को क्रॉस कर ले। The degree of movement depend on how fast the earthquake occur and how much water is displaced, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल नॉर्मल सिचुएशन आपको दिखाई गई है। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा करके दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे डिस्टर्बेंस हो गई तो देखिए ये जो पानी का लहर था इसमें डिस्टर्बेंस हुई, ठीक है, फ्लड टाइड, ये फ्लड्स आती हैं और यहाँ पे सपोज अर्थक्वेक आ गया इस सेंटर के अंदर, तो ये ऐसे लहरें उठनी स्टार्ट हो जाती हैं। यहाँ पे भी डिस्टर्बेंस है, यहाँ पे डिस्टर्बेंस है, यहाँ पे डिस्टर्बेंस है, और ये सारे ना सारे रीजन बन जाते हैं भाई। देखिए ये आपको दिख रहा है, पहले वेव ऐसे उठी, फिर ये वेव धीरे धीरे जो शोर लाइन होती है, बैंक होता है, किनारा होता है, वहाँ तक पहुँच के और काफ़ी ऊँचे उठ के भाई क्या कोज करती हैं सुनामी। और रीजन क्या होता है ये सुनामी आने का, जो फर्स्ट कोज बताया वो क्या है, अर्थक्वेक। अर्थक्वेक कोज करता है सुनामी को। सेकंड देखिए जो मैंने बताया था ज़मीन धंसने लगती है, तो सेकंड और most common cause of tsunami is landslide, either occurring under water और ओरिजिनेटिंग अबव द सी। अब वो लैंडस्लाइड क्या होगी, या तो वाटर के अंदर की ज़मीन या फिर सी के ऊपर ही कुछ ऐसा हो जाए, ओरिजिनेट हो जाए, लैंडस्लाइड हो जाए, तो वो भी एक रीजन है। And then plunging into the water. The largest tsunami even produced by landslide, जो मतलब लार्जेस्ट सुनामी आज तक प्रोड्यूस हुई है लैंडस्लाइड की वजह से, वाज इन ल्यूटिया बे अलास्का। कब हुई थी उसके अंदर, उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर, ये आपको याद रखना है। The massive rock slide produce a wave that reach a higher water mark पचास to one fifty metre above the shore line. अगर बहुत ज़्यादा रॉक स्लाइड होगी पानी के अंदर तो उसकी वजह से जो हायर हमारी लहरें जाएँगी उसकी ऊंचाई इतनी रहेगी शोर लाइन से जो हमारा किनारा होता है। थर्ड हम बता रहे थे भाई, थर्ड जो रीजन है वो ज्वालामुखी फटने से भी हो सकता है, जिसको हम हिंदी में वो इंग्लिश में बोलेंगे वोल्केनिक एक्टिविटी, वो भी एक रीजन होता है। Volcano locate near the shore और under water may uplift the depress similar to the action of a fold. इसकी वजह से भी पानी उछल के ऊपर आता है। And the volcano may actually explode, जो वोल्केनो हो वो एक्सप्लोड भी होता है। वो अब वोल्केनो की वजह से जो हुआ है वो हमारा कराकोटा के अंदर हुआ है, इंडोनेशिया में ये प्लेस है। कब हुआ था, अठारह सौ तिरासी के अंदर। जैसे हमने यहाँ पढ़ा था उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुनामी लैंडस्लाइड की वजह से अलास्का के अंदर हुई थी, जिसमें जो लहरें थी वो इतनी ऊंची गई थी। अब जो सुनामी आई है वोल्केनिक एक्टिविटी की वजह से, वो हमारी हमारी आई थी कराकोटा इंडोनेशिया में अठारह सौ तिरासी के अंदर। Produce tsunami measuring forty metre which crushed upon Java and Sumatra. इतनी ऊंची ये लहरें थी जिसने क्रश कर दिया था हमारे जावा और सुमात्रा को, और इतनी बड़ा ये Disaster था कि इसमें छत्तीस हज़ार लोग मारे गए थे। ठीक है, अब सुनामी के कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक हैं भाई। Tsunami differ from ordinary ocean wave. जैसे एक समुद्र में लहरें उठती रहती हैं तो उससे अलग हमारी सुनामी की वेव होती हैं। अब जो ओशियन की वेव है वो तो किससे प्रोड्यूस होती है, हवा के चलने से, वाटर के ऊपर से। And tsunami travel much faster, लेकिन सुनामी की जो वेव होती है वो बहुत तेज़ चलती है ऑर्डिनरी वेव से। अगर हम कंपेयर करें नॉर्मल वेव से तो स्पीड हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की उनकी होती है। And the tsunami in the deep water of the ocean may travel the speed of a jet airplane eight hundred kilometre per hour. देखिए आप, इतनी स्पीड तेज होती है the deep water of ocean की अगर हम बात करें तो सुनामी की जो चाल है वो एक जेट एरोप्लेन की स्पीड के जितनी होती है। ठीक है।
अब कॉन्ट्रेरी बिलीफ क्या है इसके बारे में कि tsunami is not a single giant wave, it is a possible for tsunami to consist of ten or more wave which is then termed as tsunami wave train. कि उसमें कोई एक सिंगल वेव नहीं होती, कि ऐसा माना जाता है कि उसमें दस या दस से ज़्यादा वेव एक साथ आती हैं जिसको हम बोलते हैं tsunami wave train. And the wave follow each other five to ninety minute aparts. And tsunami से क्या होगा, रीजन क्या होगा, सुनामी आएगी तो भी फ्लड आ जाएगी आसपास के एरिया के अंदर। अब क्वेश्चन है भाई कि इसकी प्रेडिक्टेबिलिटी कैसे हो, तो इसके लिए भी कुछ वार्निंग सिस्टम बनाए गए हैं। दो तरह के वार्निंग सिस्टम हम यहाँ स्टडी करेंगे। एक होता है इंटरनेशनल सुनामी वार्निंग सिस्टम और एक होता है रीजनल वार्निंग सिस्टम। इन वार्निंग सिस्टम के थ्रू पहले ही उस एरिया में जो लोग रहते हैं उनको वार्निंग दे दी जाती है कि इतने टाइम पीरियड में आपको ये एरिया खाली करना होगा क्योंकि इतने घंटे के बाद सुनामी यहाँ आ सकती है और लोगों को बचाया जा सकता है। Tsunami have occurred in all the ocean and Mediterranean sea, but the great majority of them occurred in, सबसे ज़्यादा जो होती है सुनामी वो पैसिफिक ओशियन के अंदर है। Since scientist can not exactly predict the earthquake, they also can not exactly predict when a tsunami will be generated. जैसे कि साइंटिस्ट एग्जैक्टली ये नहीं बता सकते कि अर्थक्वेक कब आया है, तो उसी तरीके से वो ये भी नहीं बता सकते कि सुनामी कब आएगी, ठीक है। लेकिन कुछ इंटरनेशनल सुनामी वार्निंग सिस्टम बनाए गए हैं जो कब बनाया गया था, shortly after the Hilo tsunami 1946 the Pacific tsunami warning system was develop. इसके बाद मतलब 1946 में एक Pacific tsunami warning system develop किया गया विद इट्स ऑपरेशनल सेंटर। जहाँ कहाँ से इसका ऑपरेशन होता है, पैसिफिक सुनामी वार्निंग सेंटर से, जो नियर होनोलुलु हवाई के अंदर है, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये जो वार्निंग सिस्टम है ये अलर्ट करता है कंट्रीज़ को कई घंटे पहले सुनामी के आने से। And the warning include predicted arrival time at selected coastal communities. मतलब वार्निंग सिस्टम में ये बता दिया जाता है कि उनका अराइवल टाइम क्या है, मतलब किस टाइम पे वो सुनामी आ सकती है और कौन सी कम्युनिटी के अंदर आएगी, ठीक है। Where the tsunami could travel in few hours. A tsunami watch is issued with subsequent arrival time to other geographical area, ठीक है। इसके थ्रू हम ये बता सकते हैं। दूसरा हमारा एक रीजनल वार्निंग सिस्टम होता है, यूजुअली यूज। अब रीजनल वार्निंग सिस्टम में जो यूज़ किया जाता है वो होता है seismic data about nearby earthquake to determine if there is possible local threat of tsunami. मतलब जो अर्थक्वेक के टाइम पे जो सेस्मिक डाटा रिलीज होता है ना, उस सेस्मिक डाटा से ही ये पता लगाया जाता है कि जो सुनामी है उसका थ्रेट कितना होगा। And such system are capable enough to provide warning to the general public. जैसे वहाँ पे कंट्रीज़ को अलर्ट किया जाता था, इंटरनेशनल सुनामी जो वार्निंग सिस्टम बनाया गया था, लेकिन यहाँ पे रीजनल वार्निंग सिस्टम के अंदर हम जनरल पब्लिक को पंद्रह मिनट में हम उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं कि सुनामी का असर कितना होगा।
अब ये हिस्ट्री दी है भाई सुनामी की इंडिया के अंदर जब जब आई है, तो अगर आप चाहो तो इसको एक बार स्टडी कर लेना, हो सकता है क्वेश्चन पूछ भी ले, डीप में जाएं और ना भी पूछें। तो ये टेबल मैंने ऐड कर दी है, आप यहाँ से एक बार देख लेना, ठीक है। स्पेशली दिसंबर 2004 की तो आप ज़रूर याद रखना जो सुनामी आई थी, ठीक है। अब फ्लड मैनेजमेंट में क्या बताया है, जो सुनामी है उसका एक रीजन फ्लड है। भाई देखिए, जब पानी की वेव स्ट्राइक करके सी से बाहर आएंगी तो जो आसपास का कोस्टल एरिया है उनमें तो सब में बाढ़ आ जाएगी, फ्लड आ जाएगी। तो tsunami wave will flood the coastal area and flood mitigation measure could be incorporated, ठीक है। तो अगर फ्लड आएगी तो पहले से ही अगर हमें सुनामी के बारे में वार्निंग दी है तो हम एक तरह से बाढ़ को भी मैनेज कर सकते हैं कुछ ना कुछ करके, तो फ्लड मैनेजमेंट भी इसमें हम कर पाते हैं। अब देखिए भाई, नेक्स्ट जो हमारा Disaster है वो रहेगा साइक्लोन। अब साइक्लोन का रीजन क्या है आने का, <clears throat> देखो कारण क्या होता है। जब गर्म मौसम होता है ना, तो गर्म मौसम में जो हमारा सी और ओशियन का वाटर है वो इवेपोरेट होता है, वाष्पित होता है, ठीक है। और जब वाटर इवेपोरेट होता है तो वो ऊपर जाकर क्या होगा, कंडेंस भी होगा। वाटर ऊपर जाके क्या होगा भाई, कंडेंस होगा। जब वाटर के ड्रॉपलेट कंडेंस होएंगे तो वो किसकी फॉर्मेशन करते हैं, सभी को पता है, बादल बनता है, क्लाउड बनता है, ठीक है। अब जो ऊपर उठती वायु है, ऊपर उठी वायु, वायु है, हवा है जो ऊपर उठी, उसका स्थान लेने के लिए वायु नीचे से भी तो जाएगी। एयर प्रेशर मेंटेन करना, भाई यहाँ से एयर गई, तेज़ी से ऊपर गई, तो ये जो एरिया फिलअप करना है उस एरिया को फिल करने के लिए वायु तेज़ी से नीचे की तरफ से आती है, ठीक है। तो वहाँ क्या होता है, जब वो नीचे की तरफ से आती है तो वहाँ एक केंद्र बन जाता है, ऐसे एक सेंटर बन जाता है, और केंद्र के आसपास एक चक्रीय गति बनती है। चक्रीय गति मतलब एयर के रोटेशन की, ठीक है। अर्थात हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा सी का वाटर है, सागर का जो गर्म जल है, उसके ऊपर उपस्थित वायु, प्रेजेंट जो वायु है, उसके तापमान तथा उसके दबाव में अंतर के कारण चक्रवात आता है, साइक्लोन आता है। वहाँ पे एयर प्रेशर का डिफरेंस हो जाता है कि एक जगह तो जो एयर है उसका टेम्परेचर कम है और एक जगह जो एयर है उसका टेम्परेचर ज़्यादा है। तो वो जो एयर का टेम्परेचर होता है ना दो जगह, वो रीजन बनता है हमारा साइक्लोन का। तो देखिए यहाँ पे इंग्लिश में भी मैंने मेंशन किया, हिंदी में मैंने बताया है कि cyclone is a region of low atmospheric pressure. एक साइक्लोन एक रीजन होता है जहाँ पे एयर का प्रेशर ना कम होगा।
Surrounded by high atmospheric pressure, वही बात कर दी कि ये एक रीजन है, यहाँ पे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है और जो इसके साइड का एरिया है ना भाई, वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा है। तो इससे क्या होगा, एटमॉस्फेरिक डिस्टर्बेंस हो जाएगा, ठीक है। कुछ जो एयर है वो तो मूव करेगी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और कुछ जो एयर हमारी है वो मूव करेगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अगर हम बात करें ना नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, तो वहाँ पे तो जो एयर है वो मूव करेगी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर, और जो हमारा साउदर्न हेमिस्फीयर है अगर हम देखें तो वहाँ पे जो एयर मूव करेगी वो क्लोज क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर। तो जो ये एयर प्रेशर का डिफरेंस होता है, मूवमेंट का जो डिफरेंस होता है, ये मेनली होता है हमारा ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन ऑफ वर्ल्ड के अंदर, और वही रीजन है किसका, साइक्लोन का, चक्रवात का। हिंदी में साइक्लोन को चक्रवात बोला जाता है। इंडिया के अंदर जो साइक्लोन है ना वो मॉडरेट नेचर के आते हैं, ना बहुत तेज़ आते ना बहुत कम आते, उनका नेचर मॉडरेट होता है। कुछ कैरेक्टरिस्टिक होते हैं साइक्लोन के, एक तो उसमें जो स्ट्रॉन्ग विंड है, मतलब जो हवा आती है ना वो बहुत तेज़ ऐसे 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 आती है, ठीक है। एक्सेप्शनल रेन, मतलब रेन कभी कभी आती है चक्रवात के टाइम पे, और क्या होता है स्ट्रॉम ह्यूज, मतलब एक तूफान सा आ जाता है, ठीक है। अब देखिए साइक्लोन को ना अलग अलग कंट्री में भाई अलग अलग नामों से जाना जाता है, तो क्वेश्चन बनता है यहाँ से। जैसे टाइफून बोल दिया, टाइफून कहाँ पे बोला जाता है, North West Pacific Ocean west of date line. Hurricane बोल दिया, ये नाम तो सारे साइक्लोन के ही हैं, लेकिन अलग अलग कंट्री में ना इनको अलग अलग नाम दिया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन ये भी होता है कि मतलब नाम कैसे सिलेक्ट करें। पता है जब साइक्लोन आता है तो साइक्लोन के आने से ही पहले ही ना हर कंट्री से कि अगर साइक्लोन हिट होगा तो उसका नाम क्या देंगे, हर कंट्री अपना डेटा भेजती है इस चीज़ के लिए, और फिर उन्हीं में से एक नेम को सिलेक्ट कर लिया जाता है। जब आप बात करें हरिकेन की, तो हरिकेन कहाँ आता है, नॉर्थ कहाँ बोला जाता है साइक्लोन को, hurricane North Atlantic Ocean, North East Pacific Ocean. Tropical cyclone कहाँ बोला जाएगा, साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशियन और साउथ ईस्ट इंडियन ओशियन में यहाँ पर क्या बोला जाएगा हमारे इंडिया में, tropical cyclone. Severe cyclone storm the North Indian Ocean के अंदर और tropical cyclone South West Indian Ocean के अंदर। फिर इसी साइक्लोन को विली विली बोला जाता है भाई ऑस्ट्रेलिया के अंदर, और इसको टोर्नेडो के नाम से जाना जाता है साउथ अमेरिका के अंदर। तो ये कुछ नाम हैं हमारे, किसके हैं ये नाम, हमारे साइक्लोन के नाम है। टाइफून एक बार दोबारा देख लीजिए, टाइफून कहाँ बोला जाता है, North West Pacific Ocean, hurricane North Atlantic Ocean और North East Pacific Ocean. Tropical cyclone हमारे इंडिया के अंदर बोला जाता है, इसमें भी दो तरह का, एक सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म जो नॉर्थ इंडियन ओशियन में बोला जाएगा और ट्रॉपिकल साइक्लोन जो साउथ वेस्ट इंडियन ओशियन में, willy willy in Australia and tornado in South America. तो ये आपको नाम यहाँ पे ध्यान रखने हैं।
अब देखिए डेवलपमेंट कैसे होती है साइक्लोन की, इसमें कवर होती हैं तीन स्टेज नेमली जिससे चक्रवात बनता है, साइक्लोन बनता है। सबसे पहली जो स्टेज, स्टेज है वो है भाई formation and initial development stage. इसमें क्या होगा, एटमॉस्फेरिक और ओशियनिक कंडीशन आर नेसेसरी, मतलब जो, अ, एयर का, अ, ओशन का वाटर होता है वो सबसे पहले इवेपोरेट होगा। तो सबसे पहली कंडीशन ही हमारी ये है कि for atmospheric oceanic condition are necessary for the formation of cyclonic namely. High relative humidity मतलब degree to which the air is saturated, मतलब वाटर वेपर बनेंगे, ठीक है। और वाटर वेपर कब बनेंगे, जब डायरेक्ट सन की हीट पानी के ऊपर गिरेगी। Of the atmosphere of height about 7000 meter facilitate condensation of water vapor। उसके बाद जो वाटर इवेपोरेट होगा तो वाटर वेपर बनेंगे, ड्रॉपलेट्स बनेंगे, उससे क्लाउड बन जाएंगे और वो क्लाउड क्या रिलीज करेंगे, heat energy and induce drop in pressure. Second क्या होगा, एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी होगी, वही जो मैंने बताया था कि सेंटर में तो एयर का प्रेशर कम हो जाएगा और उसके साइड में एयर का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा, तो एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी एक कंडीशन है साइक्लोन का आने में। एक क्या होगी third condition, a location of at least 4 to 5 altitude degree from the equator allow the influence of the force due to the earth rotation. जो इसमें जो फोर्स लगता है ना वो फोर्स होता है Coriolis force to take effect in inducing the cyclone and wind circulation around low pressure current. तो ये फोर्स का नाम आपको याद रखना है, कौन सा फोर्स इसमें काम करता है, कोरियोलिस फोर्स काम करता है। देखिए ये आई है, जो ये पॉइंट हमें दिख रहा है ना यहाँ पे डायग्राम के अंदर, इसको हम साइक्लोन की आई के नाम से जानते हैं। साइक्लोन फॉर्मेशन दिखाया है। तो देखिए यहाँ पे वही दो तरह का साइक्लोन बताया है, एक फुल्ली मैच्योर्ड साइक्लोन और एक वीकनिंग और, अ, डिके जो साइक्लोन होता है, क्योंकि जब साइक्लोन हिट कर जाता है ना अर्थ सरफेस पे तो वो वीक पड़ जाता है। फुल्ली मैच्योर्ड में क्या होता है, मेन फीचर क्या होते हैं फुल्ली मैच्योर्ड ट्रॉपिकल साइक्लोन के, कि इसमें जो ये देखो आपको क्लाउड दिख रहे हैं ना, तो क्लाउड का ऐसे स्पाइरल पैटर्न होता है और वो जो स्पाइरल पैटर्न होता है ना वो अंदर की तरफ होता है, ठीक है। स्पाइरल, अ, पैटर्न होगा जायंट क्लाउड्स का, और ये जो स्पाइरल होगा ना वो इनवर्ड होगा, ठीक है। वो इनवर्ड होगा तो वो क्या करेंगे, स्पायर करेंगे एक एक्टिव सेंट्रल क्लाउड कोर को, और वो जो कोर होता है उसको बोलते हैं काम एरिया, काम और काम जोन बोल सकते हैं या काम एरिया बोल सकते हैं। तो जब वो उसको स्पाइरल इनवर्ड करते हैं क्लाउड हमारे, तो वहाँ पे एक आई की फॉर्मेशन होती है जिसको हम बोलते हैं आई ऑफ द साइक्लोन। अब ये आई दिखती कैसे है, देखिए आपको डायग्राम में दिख रही है, तो it look like a black hole, एक ब्लैक होल की तरह ये दिखेगी। और इस ब्लैक होल को किससे सराउंड, किससे सराउंड हुआ होता है ये ब्लैक होल, थिक क्लाउड से। The outer circumference of thick cloud is called the eye wall. मतलब सपोज अगर ये हमारी आई है तो ये जो आउटर सरकमफ्रेंस है इसको बोला जाता है आई वॉल के नाम से।
ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं वीकनिंग और डिके साइक्लोन की। जब ये साइक्लोन ऊपर से आता है भाई, हायर एल्टीट्यूड से आता है, जब ये हिट कर जाता है ना अर्थ सरफेस पे, तो वो जो मॉइस्ट एयर है वो एब्रप्टली कट ऑफ हो जाती है, वहाँ से चली जाती है। ठीक है, तो हिट करेगा लैंड पे, वहाँ पे इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी, तो इसलिए इसको बोल दिया वीकनिंग और डिके। ये इंडियन साइक्लोन दिए हुए हैं कि कौन-कौन से पार्ट में साइक्लोन ने अभी तक हिट किया है, तो एक बार आप ये यहाँ से स्टडी कर लेना। Two third of the cyclone that occur in Indian coast line कहाँ पे होते हैं, मोस्टली बे ऑफ बंगाल में। और जो स्टेट हैं जो जनरली अफेक्ट होती हैं साइक्लोन की वजह से, वो हमारी वेस्ट बंगाल है, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, वेस्ट कोस्ट है गुजरात का, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटका है, केरला है। ये कुछ एरिया हमारे इंडिया के अंदर मॉडरेट लेवल रहता है साइक्लोन का, और यही एरिया है जो जनरली हिट होते हैं। ठीक है, India has one of the best cyclone warning system in the world. सबसे बेस्ट हमारे पास है वार्निंग सिस्टम साइक्लोन के रिगार्डिंग। द उसको कौन देखता है? Indian meteorological department is the nodal department for wind detection. जो विंड को डिटेक्ट करता है वो हमारा आईएमडी है, ट्रैक करता है, फोरकास्ट करता है साइक्लोन को। एंड साइक्लोन की जो ट्रैकिंग होती है वो किसके थ्रू होती है? एक सैटेलाइट के थ्रू। क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उस सैटेलाइट का नाम क्या है? INSAT satellite. And cyclone warning is disseminated by several means such as satellite based disaster warning system है। उस सैटेलाइट सिस्टम को जैसे ही हमें इनसेट सैटेलाइट से पता चला कि साइक्लोन आ सकता है, तो हम सारी जो हमारी न्यूज़ है वो रेडियो के थ्रू, टेलीविज़न के through, telephone, fax, high priority telegram, public announcement या बुलेटिन प्रेस के अंदर हम डाल देते हैं और लोगों को न्यूज़ मिल जाती है, जनरल पब्लिक को। ठीक है, नेक्स्ट जो नेचुरल Disaster है भाई, फ्लड्स। फ्लड सभी को पता है, बाढ़ को बोलते हैं। उस बाढ़ का रीजन हमारा ऊपर पढ़ा था हमने, सुनामी भी हो सकता है, हैवी रेनफॉल भी हो सकती है। ठीक है, with the arrival of monsoon, monsoon के टाइम पे पता है ऐसा होता है, people living in four crore hectare area of country become extremely nervous. किसी को नहीं पता होता कि भाई किस एरिया के अंदर बाढ़ आएगी, किस एरिया के अंदर सूखा पड़ेगा, क्योंकि अगर बाढ़ आती है तो उससे डैमेज होता है लाइफ का और प्रॉपर्टी का। अब फ्लड क्या है, व्हाट इज़ फ्लड? तो inundation of an area by water, एक एरिया जिसके अंदर बहुत ज़्यादा पानी आ जाए उसको फ्लड बोला जाता है। या दूसरे वर्ड में हम, हम अगर ये कहें, आ, कोई रिवर है वो ओवरफ्लो हो जाए, किनारे से भी ऊपर उसका पानी चला जाए, तो उसका पानी कहाँ जाएगा भाई, आसपास के एरिया में जाएगा और वो फ्लड कोज करेगा। ठीक है, अब कोज क्या है फ्लड के, क्या क्या रीजन हो सकते हैं? हैवी रेनफॉल हो सकती है, बहुत ज़्यादा बारिश हो, सेडिमेंटेशन डिपोजिशन हो सकता है, मतलब हमारी जो रिवर है ना, जो नदियां हैं उनमें नीचे बहुत कुछ सेडिमेंट हो चुका है, जमा पड़ा है, और जब उसमें पानी आता है तो वो पानी ओवरफ्लो करके बैंक के जो किनारा होता है नदी का उससे ऊपर चला जाता है और आसपास के एरिया में बाढ़ आ जाती है। डिफॉरेस्टेशन एक रीजन है। डिफॉरेस्टेशन मतलब जो लोग हैं वो पेड़ों को काटते जा रहे हैं, जिससे जो वाटर है, वाटर के पार्टिकल जो होते हैं उनको बाइंड करके रखती है हमारे ट्रीज़ की रूट, तो वो उसको बाइंड नहीं कर पाएंगे और आसपास के एरिया में पानी जाएगा और डिफॉरेस्टेशन होगा। साइक्लोन अभी हमने पढ़ा, साइक्लोन भी एक रीजन होता है, जैसे इसमें बताया है अक्टूबर 1994 में उड़ीसा में जो साइक्लोन जनरेट हुआ था उससे बहुत ज़्यादा बाढ़ आई थी और उसने काफ़ी लॉस किया था लाइफ का और प्रॉपर्टी का। ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं है तो वो भी एक रीजन है। Change in the course of the river, ये भी एक रीजन है। सुनामी भी हमने पढ़ा था, एक रीजन है। ये सारे कोजेज़ हैं बाढ़ आने के। अब losses by the flood, human और एनिमल दोनों ही अफेक्ट होते हैं, क्योंकि ह्यूमन तो फिर भी कैसे ना कैसे रेस्क्यू टीम आके ह्यूमंस को फिर भी बचा लेते हैं, लेकिन हमारे एनिमल्स की तरफ, ऑर्गेनिजम्स की तरफ जो छोटे ऑर्गेनिज्म हैं उनमें काफ़ी डैमेज होता है, उनकी तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं होता। जो घर हैं वो कोलैप्स होके गिर जाते हैं, जो डोमेस्टिक जो लाइफ है पीपल की वो बिल्कुल डैमेज हो जाती है, और उसकी वजह से जब गंदगी होगी तो जो हमारी एपिडेमिक से बीमारियां हैं लाइक मलेरिया, डायरिया, ये कॉमन हो जाती हैं बाढ़ आने के बाद। पोर्टेबल वाटर बहुत कम मिलता है लोगों को, लोगों को जैसा कंटेमिनेटेड वाटर उनको मिलता है वो उसको गेन करते हैं, उसकी वजह से भी काफ़ी वाटर बॉर्न डिजीज़ उस टाइम पे होती हैं, तो ये लॉस होता है। तो इसमें कुछ डाटा मैंने मेंशन किया है कि 1953 के अंदर जो बाढ़ आई थी इतने एरिया के अंदर, तो कितने लोग उससे अफेक्ट हुए थे। एक 87 के अंदर बाढ़ आई थी तो इतने जो पीपल थे वो उससे अफेक्ट हुए थे। ये डाटा आप यहाँ से पढ़ लेना। अब जो फ्लड प्रोन एरिया है वो हम स्टडी कर लेते हैं। Flood prone area, about 4 crore hectare area of our country is flood prone, मतलब 4 करोड़ एरिया, देखो कितना ज़्यादा एरिया है जो हमारा फ्लड प्रोन है। And the most flood prone area है वो है Brahmaputra, Ganga and Indus basin, जिसमें क्या क्या आएंगे, फिर उत्तर प्रदेश का एरिया आएगा, बिहार का, वेस्ट बंगाल का, उड़ीसा का, ये मोस्टली फ्लड से अफेक्टेड हैं। Flood affected state Haryana, Punjab and Andhra Pradesh हमारी भी आती है उसमें। नावाडेज राजस्थान और गुजरात भी हैं। Also feel the flurry fury of blood. वैसे तो राजस्थान में बारिश आएगी नहीं भाई, आएगी तो सीधी बाढ़ ही आती है वहाँ पे फिर, ठीक है। तो ये राजस्थान का एरिया भी फ्लड प्रोन हो चुका है। Karnataka, Maharashtra are no longer immune to flood, ठीक है। ये डायग्राम है, इसको आप छोड़ देना। फ्लड कंट्रोल मेजर में हम क्या बना कर सकते हैं, reservoir, by constructing reservoir in the course of river could store extra water at the time of flood. Reservoir बनाते हैं ताकि बाढ़ के टाइम पे एक्स्ट्रा वाटर को वहाँ स्टोर करके रखा जा सके। डैम बनाते हैं, ठीक है, तो किसको कंट्रोल करने के लिए, फ्लड को। फिर एक होता है एम्बैंकमेंट, इसमें हम क्या करते हैं, by building flood protection embankment किनारे के पास, the flood water can be control by from overflowing the bank and spreading it nearby area. Embankment बना के हम ये देखते हैं कि भाई जो पानी है रिवर का वो किनारों से ऊपर ना जाए, और हम उस एरिया को जो आसपास का एरिया है रिवर के उसको बचा सके। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा के हम क्या कर सकते हैं, फ्लड को कम कर सकते हैं। Restoration of original drainage system, जो ड्रेनेज सिस्टम में प्रॉब्लम होती है उसको मैनेज करके रिस्टोर करके वहाँ पे वाटर को हम फ्लड को कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना भाई flood management, otherwise no need. कुछ पॉइंट है सम डूज जो हमें करने हैं और कुछ जो हमें नहीं करने ड्यूरिंग, पहले और फ्लड आने के बाद आने के बाद। Listen to the radio for advance information and advice. ठीक है, डिस्कनेक्ट करना चाहिए ऑल इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज को। Move vehicle, farm animal and movable goods to the higher ground, उनको थोड़ा सा ऊपर की तरफ ले जाएं। प्रिवेंट करें डेंजरस पोल्यूशन को। Keep all insecticide pesticide out of reach of flood water, क्योंकि अगर ये पानी में मिलेंगे तो वही पानी भाई सबके माउथ में भी जाएगा, ऑर्गेनिज्म है जो पानी के अंदर वो भी एक्वेटिक जो एनिमल है वो भी डैमेज हो जाएंगे, तो इन चीज़ों को दूर रखना चाहिए। स्विच ऑफ करनी चाहिए electricity and gas in case you have to leave the house, अगर आप घर छोड़ रहे हैं तो। Look all, all door and window if you have to leave the house. Do not enter flood water on foot और in vehicle as far as possible, मतलब पानी में घुसना ही नहीं चाहिए, चाहे व्हीकल है या फिर आप वैसे जा रहे हैं। Never wander in the flooded area on your own. ठीक है, तो ये हमें कुछ बताया गया है जो हमें फॉलो करना चाहिए। नेक्स्ट है भाई ड्रॉट। ड्रॉट फ्लड का उल्टा हम बोल सकते हैं कि ऐसे एरिया जहाँ पे पानी ही नहीं है, ठीक है, सूखा पड़ा हुआ है। The tragedy cause by drought affected the people slowly and vastly. This is different type of agony but painful to see domestic animal to die of hunger and thirst. देखा होगा भाई अगर पानी नहीं है तो जो हमारे डोमेस्टिक एनिमल हैं वो भी प्यास की वजह से, भूख की वजह से मर जाते हैं कुछ टाइम के बाद, क्योंकि ड्रोट में क्या होता है, पानी की कमी होती है। ठीक है, ये आप इसको रीड कर लेना। कोज क्या है ड्रोट के वो देख लेते हैं। Major cause of drought in India is scarcity of rain, बारिश की कमी। और वो सब क्यों हो रहा है भाई, जो क्लाइमेट पैटर्न है उसमें चेंजेस आ रहे हैं। बारिश के टाइम पे बारिश नहीं आ रही और जब बारिश का मौसम नहीं होता तो अननेसेसरी बारिश हुए जा रही है, जो रीजन बनता है फ्लड का। ठीक है, but human have interfered in the environmental processes by their activity. Human being क्या करता है, एनवायरनमेंट के साथ छेड़छाड़ करता रहता है, जो नेचर की चीज़ें हैं उनको नेचुरल ना रहने देता और उनसे छेड़छाड़ करता, और नेचर से छेड़छाड़ करते ही भी Disaster अक्कर होते हैं। People have filled up the natural resources like pond and lake. They have destroyed the vegetation cover. Vegetation cover impede the flow of rain water and force it to percolate in the ground. And human have dug lakh of tube well and deplete the ground water reservoir, जिसकी वजह से फिर बारिश भी नहीं आती। ठीक है, इम्पैक्ट क्या होता है ड्राफ्ट का?
अब इम्पैक्ट क्या होगा, भूख की वजह से लोग मारे जाएंगे, ड्रोट को स्कैरसिटी ऑफ फूड और वाटर, भोजन और पानी की कमी हो जाएगी, क्योंकि अगर खेतों में पानी नहीं जाएगा तो भोजन भी नहीं ग्रो करेगा भाई, ठीक है। इसकी वजह से पीपल भूख की वजह से मर जाएंगे, माल न्यूट्रिशन होगा, एपिडेमिक्स होगी, डिजीज़ हैं जो वो स्प्रेड हो जाएंगी, and people are force to migrate from their area of residence, और जिस एरिया के अंदर लोग रहते हैं वो एरिया उनको छोड़ना पड़ेगा। Crop fail due to scarcity of water, जो क्रॉप है हमारी वो ग्रो नहीं करेगी, जो कैटल है, एनिमल्स है, वो फोडर के बिना क्या होंगे, दे ऑल्सो डाई अगर उनको पानी और फूड नहीं मिलेगा, ठीक है। Farmer are deprived of their employment, जो खेतों से फसल की वजह से एक घर जो फार्मर का, किसानों का चल रहा है वो नहीं चल पाएगा। People leave their village with their family for a long, लोगों को गांव छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ हमारे कोजेज़ हैं किसके, ड्रोट के। अब ड्रोट प्रोन एरिया क्या है इंडिया के अंदर, स्टडी द मैप केयरफुली, कुछ मैप ऐड किया होगा भाई, नहीं मैप नहीं है। हाँ, तो देखिए जो रीजन है हम यहाँ से एक बार स्टडी कर लेते हैं, ड्रोट प्रोन एरिया कौन कौन सा है। There is major region that lie between south Rajasthan Tamil Nadu के बीच का एरिया, और वेस्ट मध्य प्रदेश, सेंट्रल महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका, ये एरिया है जहाँ पे ड्रोट हमारी ज़्यादा आती है। Due to the deficiency in monsoon rainfall and environmental degradation, Rajasthan and Gujarat are generally affected by drought, and out of 593 district in India 193 district are severely drought prone. मतलब इतने में से इतनी तो मतलब वहाँ पे तो सूखा पड़ेगा ही पड़ेगा। In 2003 most part of Rajasthan experience drought for the fourth consecutive year, लगातार 4 साल तक वहाँ पे सूखा पड़ा था, ठीक है। अब कुछ मेजर क्या है, कुछ सजेशन है भाई हम कोप कैसे कर सकते हैं ड्रोट के साथ, सूखे के साथ। Suitable farming method for arid area. तो देखिए कुछ मेजर हैं जिससे हम कोप कर सकते हैं ड्रोट के साथ। सूटेबल फार्मिंग मेथड यूज़ करके, second, just wait student, I am taking pen. Second है सोइंग ड्रोट रेजिस्टेंट क्रॉप, ऐसी क्रॉप जिसमें ज़्यादा मतलब पानी का यूज़ ना हो। रेन के वाटर को हार्वेस्ट कर करके भाई हम बचा सकते हैं कुछ पानी और उसका हम फर्दर यूज़ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अब ड्रोट प्रोन एरिया प्रोग्राम, ये जो प्रोग्राम था ये इनिशिएट हुआ था 1973 के अंदर, और ऑब्जेक्टिव इसके क्या थे कि to minimise the adverse impact of drought on crop, कि जो ड्रोट का क्रॉप पे इफेक्ट पड़ता है उसको कम कर सकें, एनिमल पे इफेक्ट पड़ता है, लैंड पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। And this could be done, कैसे हम इसको कर पाएंगे, by integrating development by using appropriate technology, अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी यूज़ करके As it was done for the natural resource of Gujarat by developing, conserving and suitably using the rain water, कि जो रेन वाटर हमने हार्वेस्ट किया है उसको सूटेबल uh, एक जुडिशियल वे से पानी का यूज़ करके, ठीक है, ecological balance could be maintain for longer period. Third क्या है, improve the economic and social condition of the section of society who do not have access to resource and facility. तो इकोनॉमिकली हम यूज़ करें uh, हर सोशल कंडीशन का, या फिर आगे जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनका, उनका यूज़ करके भी हम कुछ ना कुछ जो ड्रोट प्रोन एरिया है उनके लिए कर सकते हैं, ठीक है। State of Rajasthan and Gujarat are comparatively more drought prone than other state, यह आपको ध्यान रखना है। And the rainfall deficiency during a long period over large area, अगर एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर काफ़ी सालों से बारिश नहीं आती तो उसी को क्या बोला जाता है भाई, ड्रोट बोला जाता है। फिर है भाई हमारा नेक्स्ट जो Disaster है वो रहेगा लैंडस्लाइड। लैंडस्लाइड अक्कर होता है भाई midnight in a place called Lamri on the footpath leading to Kailash Mansarovar about 60 kilometre away from Dharuchula in August 1998। ये टाइम बताया, देखो लैंडस्लाइड हिली एरियाज के अंदर होता है, ठीक है। अब जो उसमें क्या होगा, जो हमारी हिल्स होती है उनका कुछ एरिया स्लाइड होके नीचे आ जाता है, उसी को बोला जाता है भाई लैंडस्लाइड, ठीक है। अब पढ़ लेते हैं कि लैंडस्लाइड होता क्या है, एक बार आगे डेफिनेशन मैंने ऐड की है। The slipping of the masses of rock, earth और debris downward on the mountain, मतलब जो हमारी चट्टानें होती है, अर्थ की जो डेब्रीज होती है वो माउंटेन से नीचे की तरफ आती है, ठीक है, उसी को बोला जाता है landslide. And the occurrence of landslide in mountain area is increasing day by day. इसका रीज़न क्या है कि हम जो हमारे माउंटेनियस एरिया है वहाँ पे रोड वगैरह बनाते हैं, तो वो भी एक रीज़न है कि जो ऊपर की जो हमारे हिल्स हैं, लैंड है, वो स्लाइड होके नीचे की तरफ आ जाती है। Impact of the landslide on the people in the mountain is clearly visible, दिखता भी हमें है जब हम ऐसे एरिया में जाते हैं। तो लैंडस्लाइड प्रोन एरिया सभी को पता है भाई, हमारा जितना भी हिली एरियाज है लाइक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड है, सिक्किम है, ये कुछ ऐसी जो स्टेट हैं जो काफ़ी वल्नरेबल है लैंडस्लाइड के। इसके अलावा अगर हम साउदर्न इंडिया की बात करें तो महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, ये भी कुछ एरिया है जो प्रोन है लैंडस्लाइड के। अब कॉजेज़ क्या है लैंडस्लाइड का? एक तो जब बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, हैवी रेन, वो मेन कॉज है। डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन मतलब अनदर कॉज है ये भी लैंडस्लाइड का। ट्रीज़ को, ग्रासेस को, बुशेस को कट कर दिया जाता है, तो जो माउंटेन स्लोप है वो लूज़ कर देता है अपनी प्रोटेक्टिव कवर ट्री की वजह से, फॉलिंग गिरते हुए पेड़ों की वजह से। इससे जो रेन वाटर है वो फ्लो करेगा ऐसे स्लोप से, और इससे भी लैंडस्लाइड का खतरा रहता है। अगर हिली एरियाज़ में अर्थक्वेक आता है, वोल्केनिक एक्सप्लोजन होता है, तो भाई वो भी कहीं ना कहीं रीजन है लैंडस्लाइड का। बिल्डिंग ऑफ रोड, रोड जो बनाए जाते हैं, shifting agriculture, construction of houses and other building, all are the reason of the landslide. अब इम्पैक्ट क्या होंगे उसके, डिग्रेड हो जाएगा हमारा एनवायरनमेंट, सोर्सेज ऑफ वाटर वो ड्राई अप हो जाएंगे, सूख जाएंगे, फ्लड आ जाएगी रिवर्स के अंदर, ठीक है, रोड ब्लॉक हो जाएंगे अगर कोई भी लैंडस्लाइड होके आती है, और जो लाइफ और प्रॉपर्टी है उसका काफ़ी लॉस होगा। अब क्वेश्चन है कि हम इसको कैसे कम कर सकते हैं, मिटिगेट कैसे कर सकते हैं लैंडस्लाइड को। तो सबसे पहला क्या रहेगा, हम एफोरेस्ट्रेशन से ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ ग्रो करें। जो रोड कंस्ट्रक्शन की नई टेक्नी-, टेक्नोलॉजी आई है उनको हम क्या करें, यूज़ करें। बैन करें on quarrying of stone and mining of the minerals, जो खाने जो खोदी जाती है उस चीज़ पे हम बैन करें। Instead of exploitation of forest they should be use scientifically. Permanent crop like orchards of fruit should replace the seasonal और एनुअल क्रॉप्स, मतलब जो ये परमानेंट क्रॉप लगाते हैं इनकी जगह हम सीजनल और एनुअल क्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं। Controlling the surface, uh, flow of water, seepage of water should be minimise. तो ये कुछ मैंने ऐड किए हैं, आप इनको और डिटेल में पढ़ना चाहे तो यहाँ से स्टडी आप कर सकते। तो ये थे भाई हमारे कुछ नेचुरल Disaster. आशा करती हूँ सभी को अच्छे से समझ आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.